Good evening and welcome. आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में डिस्कशन करेंगे, वो बहुत इंटरेस्टेड टॉपिक है जिसका नाम है relation between relation between KP and KC, relation between KP and KC. That is हमको पढ़ना क्या है, relation between KP and KC, that is equilibrium constant in the term of concentration and equilibrium constant in term of partial pressure. मतलब इन दोनों में क्या रिलेशन होता है, किसी केमिकल इक्वेशन में हमें दोनों के साथ अगर कोरिलेट करना हो तो हम इसको कैसे कोरिलेट करेंगे, आज उसी टॉपिक पर हम लोग शुरुआत करेंगे। अगर चलो मान लो कोई भी केमिकल रिएक्शन रिवर्सिबल लिखा गया है, एक्चुअली किसमें लिखा गया है, रिवर्सिबल लिखा गया है, वो हमारा केमिकल रिएक्शन क्या है, मान लो वो केमिकल रिएक्शन है M one A plus M two B reversibly क्या बना रहा है बताओ, N one C plus N two D, N two D. ये आपका रिएक्शन जो लिखा गया है ये आपका रिएक्शंस है। अब इस रिएक्शन के लिए अगर हम लोग क्या करें, according to law of mass action, अगर according to law of mass action इसमें जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट हैं सब गैसियस फॉर्म में हैं, तो अगर हम इसको पार्शियल प्रेशर के टर्म लिखना चाहें तो इस रिएक्शन को हम लिख सकते हैं, बताइए क्या लिख सकते हैं। तो पार्शियल प्रेशर टर्म जो हमारा constant according to law of mass action, तो हम लोग लिख सकते हैं according to law of mass action, तो according to law of mass action, law of mass action, law of mass action क्या कहता है, partial pressure of product upon partial pressure of reactant is equal to KP. तो हम इसको लिख सकते हैं कि kp is equal to हम इंडिकेट कर सकते हैं पार्शियल प्रेशर किसका बताओ, पार्शियल प्रेशर किसका, सी का, पावर नंबर ऑफ मोल क्या बताओ, N one, and partial pressure किसका बताओ, डी का, power number of mole N two upon partial pressure किसका बताओ, A that is reactant power M one number of moles and P partial pressure of B power M two. This the equation number first, this is the equation number first, this is the equation number law of mass action KP की वैल्यू मिल गई। अब प्रश्न ये बनता है कि अगर इसके, अगर हम इस टर्म को थोड़ा सी बात को समझिए कि अगर हम kp के टर्म में तो ऐसे लिख दे रहे हैं। अब प्रश्न होता है कि फ्रॉम आइडियल गैस, अगर हम लोग एनमोल आइडियल गैस देखें, फ्रॉम वन मोल आइडियल गैस, अगर वन मोल आइडियल गैस के लिए हम चले, क्योंकि गैस के लिए बात हो रही है, वन मोल आइडियल गैस, तो वन मोल आइडियल गैस के लिए एक इक्वेशन होता है, बोलो एन मोल आइडियल गैस के लिए क्या इक्वेशन होता है, sorry N mole ideal gas के लिए हम बात करेंगे फॉर एन मोल। तो एन मोल आइडियल गैस का जो इक्वेशन था बहुत ही इंटरेस्टेड इक्वेशन होता है, वो सबकी जुबान पर होगा, वो तो इक्वेशन सबकी जुबान पर चल रहा होगा, जिसका नाम होता है PB equal to NRT, PB equal to NRT, ये सबके जुबानों पर चलता है, PB equal to NRT। अब PB equal to NRT जो होता है, अगर हम इसको लिखना चाहें तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, बोलो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, P is equal to N by V into R T, वो लिख सकते हैं। और एन मतलब होता है नंबर ऑफ मोल, V मतलब अगर हम वॉल्यूम को लीटर में ले लें तो हमें पता है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं सिंस, बोलो volume mole per litre, mole per litre equal to होता है कॉन्सेंट्रेशन। क्या होता है? कॉन्सेंट्रेशन, जिसको हम किससे एक्सप्रेस कर सकते हैं बताओ? सी से। किससे दिखाते हैं? सी से। तो that is हम लिख सकते हैं C is equal to N by V, C is equal to N by V, मतलब कॉन्सेंट्रेशन इक्वल टू होता है मोल पर लीटर। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं P is equal to C R T, क्या लिख सकते हैं? सी आर टी। ये आपका जनरल टर्म हो गया, मतलब प्रेशर को हम सी आर टी के रूप में लिख सकते हैं। तो चलिए हमारे पास ढेर सारे कंपोनेंट हैं, सबको हम कॉन्सेंट्रेशन को लिखने की कोशिश करेंगे, उसको प्रेशर को कॉन्सेंट्रेशन में कन्वर्ट करेंगे फॉर आइडियल गैस की टर्म में। तो अगर मैं ऐसा करना चाहेंगे तो बताओ हमारे पास कंपोनेंट क्या क्या है। तो एक कंपोनेंट हमारे पास क्या है बताओ, कंपोनेंट क्या है, एक जो प्रोडक्ट है वो सी है, डी है, तो हम क्या लिख सकते हो, सिमिलरली हम लिख सकते हैं बताओ फॉर, बोलो पीडी के लिए हम क्या लिख सकते हो, कॉन्सेंट्रेशन डी इंटू क्या होगा, आर टी। पीसी के लिए क्या होगा बताओ, कॉन्सेंट्रेशन सी इंटू आर टी। फिर क्या होगा बताओ, पीए के लिए होगा कॉन्सेंट्रेशन ए इंटू आर टी। फिर क्या होगा बताओ, पीबी के लिए होगा कॉन्सेंट्रेशन बी इंटू आर टी। बोलो होगा कि नहीं। अब इस वैल्यू को पीडी, पीसी, पीए जो भी आपकी वैल्यू दिख रही है, इस वैल्यू को इक्वेशन फर्स्ट में अप्लाई कर दो, ठीक है। मतलब हम क्या करेंगे, putting value, putting value PA, PB, PC and PD in equation first, in equation किसमें बताओ, फर्स्ट में, फर्स्ट में पुट कर देते हैं। जब फर्स्ट में पुट करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है, देखो इसको हम लिख सकते हैं, क्या होगा, kp इक्वल टू क्या मिलेगा हमें, kp इक्वल टू मिल जाएगा। क्या होगा, पीसी का स्थान क्या लिखेंगे बताओ, CC R T, CC R T power N one, C D R T power N two, upon क्या हो जाएगा बताओ, अपान हो जाएगा सी ए R T power M one और C B R T power M two हो जाएगा। बात समझ पा रहे हैं? सभी बात को समझ पा रहे हैं? ऐसा हो जाएगा। तो अगर मान लो यहाँ पे सी का मतलब क्या है, सी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के लिए भी है और प्रोडक्ट पर दिखेगा। तो हम इसको लिख सकते हैं kp is equal to, बोलो आर टी हम कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा बताओ, C concentration C component power क्या हो जाएगा N one and concentration D component power N two. हमने किसको कॉमन लिया, आर टी को। पावर क्या होता है बताओ, पावर अगर आर टी कॉमन है तो पावर क्या हो जाता, जुड़ जाता R T N one plus N two. N one और एन टू क्या है, गैसियस मोल ऑफ प्रोडक्ट है, ये ध्यान दें, ये गैसियस मोल ऑफ प्रोडक्ट है। इस समय रिएक्शन किसमें बताओ, गैसियस फॉर्म में है, ये गैसियस मोल ऑफ प्रोडक्ट है। और जो आपको मिलेगा अपॉन इस रिएक्शन को लिख सकते हैं, बोलो क्या लिख सकते हैं, concentration A power M one and concentration B power M two. यहाँ पर भी आर टी हम कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, आर टी पावर जुड़ जाएगा। बोलो पावर क्या था, M one plus M two, ये आपका पावर जुड़ जाएगा। तो हम ये बात करना चाहते हैं M one plus M two हो जाएगा। तो यहाँ पर एम वन एम टू क्या है, गैसियस मोल ऑफ रिएक्टेंट है। क्या है, गैसियस मोल ऑफ रिएक्टेंट है। आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अब स्क्रीनशॉट आप यहाँ तक ले सकते हैं, हम आपको और ऊपर दिखाते हैं। तो अगर हम इसको और ऊपर दिखाएं, देखिए अब क्या लिख सकते हैं इसको, अगर हम इसको लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं। अब इसी टर्म को अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं KP is equal to C मतलब कॉन्सेंट्रेशन, लिख सकते हैं बताओ, active mass of C power N one, active mass of D, क्योंकि सी को हम कॉन्सेंट्रेशन है that is active mass ले रहे हैं, पावर क्या हो जाएगा एन टू हो जाएगा। और आपका क्या बताओ आर टी पावर क्या है N one plus N two upon क्या लिख सकते बताओ, अपान हम लिख सकते हैं concentration of A M one होगा और concentration of B power M two होगा। अब हम बात करते हैं आर टी को क्या लिखते हैं, R T M one plus M two. देखो इसको हम लोग अब लिख सकते हैं इस इक्वेशन बताओ, इस इक्वेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं kp is equal to बोलो active mass of C power N one and active mass of D power N two upon active mass of A power M one and active mass of B power, active mass of B power M two हो जाएगा, बी पावर एम टू हो जाएगा। तो यहाँ पे बी पावर एम टू हो जाएगा। अब यहाँ पे प्रश्न ये होता है कि यहाँ पर आर टी अपान क्या हो जाएगा बताओ, mole of product gases mole of product gases mole of reactant, मतलब क्या होगा N one plus N two माइनस क्या हो जाएगा, M one plus M two, ये हो जाएगा। तो इसको हम लोग दिखा सकते हैं, फिर आगे देखेंगे हम लोग। तो क्या लिख सकते बताओ, सिंस यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा सा बात को समझ लें, इसको वर्ड को सिंस यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो हमने पढ़ा है KC इक्वल टू क्या होता है, KC equal to active mass of C N one होता है in the term of concentration, active mass of D N two upon क्या होता है बताओ, active mass of A power M one होगा, active mass of B power M two होगा। तो बताओ यहाँ पर, और दूसरा प्रश्न क्या होता है कि यहाँ पर ये KC equilibrium constant in term of concentration. अब इसी को बताओ यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ जो आपकी ये वैल्यू है डेल्टा एन इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, N one plus N two minus M one plus M two, ये हो जाएगा। जिसका मतलब इसको क्या लिख सकते हो, गैसियस मोल ऑफ प्रोडक्ट माना गैसियस मोल ऑफ रिएक्टेंट। तो ये गैसियस मोल ऑफ प्रोडक्ट है, बोलो ये क्या है, gaseous mole of product, mole of product होगा ये प्रोडक्ट माइनस क्या बताओ, गैसियस मोल ऑफ रिएक्टेंट। अगर इतना हो गया तो थोड़ी सी बात को अगर हम और आगे बढ़ाएं तो क्या हो जाएगा बताओ, इसी इक्वेशन में क्या हो जाएगा, जहां पर ये लिखा गया है यहाँ पे KC आ जाएगा, तो हमें क्या मिलने जा रहा है, हम इसको देख सकते हैं हमें क्या मिलने वाला है, इस वैल्यू को हम KC मान सकते हैं। हेंस, हेंस क्या मिल जाएगा, kp is equal to KC हो जाएगा, ये वैल्यू, ये वैल्यू पूरी KC हो जाएगी, KC into R T power delta N, R T power delta N हमको मिल जाएगा। ये हमारा क्या रिलेशनशिप है किसके बीच भी बताओ, kp and KC. तो kp और KC के लिए रिलेशनशिप है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो आपका डेल्टा एन यहाँ पर दिख रहा है, आर मतलब गैस कांस्टेंट, टी मतलब एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ये ध्यान दें, आर का मतलब गैस कांस्टेंट और टी का मतलब एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है। तो अब अगर इस कड़ी को हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं तो बताओ यहाँ पर रिलेशन में मिल गया, तो मान लो ये हमारा कोई इक्वेशन होगा, इक्वेशन मान लो थर्ड होगा। तो हम इस कड़ी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, इस कड़ी को जब थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो इस kp और KC में हमें क्या करना है कि हमें कभी-कभी क्या होता है कुछ रिएक्शन दिए जाते हैं और कुछ रिएक्शन दिए जाते हैं, उसके लिए kp और KC की वैल्यू पूछ दी जाती है। तो अगर kp और KC की वैल्यू पूछ दी जाती है तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इस सिचुएशन में जानने के लिए सबसे सिंपल तरीका होता है कि वह delta N gaseous mole of reactant and product decide करेगा कि KC बड़ा है कि KC बड़ा है कि KC kp बराबर है। ये ध्यान रखें, जब कहीं पर इक्विलिब्रियम वर्ड आएगा वहां पर तो हम स्वयं आपको इसकी प्रीवियस लेक्चर बताए थे KC kp बराबर होते हैं, बस टर्म बदल देते हैं, कॉन्सेंट्रेशन और प्रेशर में लिख देते हैं, बस यही करते हैं। तो चलो हम इसको चेक कर लेते हैं, प्रूफ भी कर लेते हैं। हम इसको चेक ये करते हैं, अगर इसके लिए हमने केस अप्लाई किया, केस नंबर फर्स्ट हमने क्या माना, एज्यूम करो जो केस नंबर फर्स्ट है, अगर उसके लिए मैंने ये माना कि जो डेल्टा एन है Gaseous mole of product minus gaseous mole of reactant. अगर ये वैल्यू क्या हो जाए जीरो, अगर ये वैल्यू जीरो होगी तो आरटी की वैल्यू वन हो जाएगी, किसी किसी भी वैल्यू का पावर जीरो होने का वैल्यू वन हो जाएगी। इसका मतलब हमें क्या मिलेगा, ऐसी सिचुएशन में kp और KC क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे for the reaction. For the reaction में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। लेकिन अगर हम लोग चलो मान लो केस सेकेंड बात करते हैं, केस सेकेंड में मैंने क्या लिया, जो डेल्टा एन है is more than zero, या इसे हम लिख सकते हैं delta N is become to positive. अगर ऐसा हम लिख रहे हैं तो बताओ अब क्या होने वाला है, ऐसे केस में क्या होगा, अगर डेल्टा एन की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो आरटी की वैल्यू KC में जुड़ जाएगी, आरटी की वैल्यू KC में जुड़ जाएगी और ओवरऑल kp क्या हो जाएगा, बड़ा निकल जाएगा, मतलब kp की वैल्यू क्या होने जाएगी, ऐसे सिचुएशन में क्या हो जाएगा, kp is more than, kp is more than KC हो जाएगा, kp is more than KC हो जाएगा। और हम लोग बात करते हैं now next part की बात करते हैं, case number third. Case number third में अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर डेल्टा एन को हम क्या ले लेते हैं, less than zero. Less than zero का that is मतलब क्या होगा बताओ, लेस देन जीरो का मतलब क्या होगा, डेल्टा एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, निगेटिव हो जाएगी। अरे जीरो से कम का होने का मतलब क्या, जीरो से कम का मतलब निगेटिव होना ही है, तो निगेटिव जब हो जाएगी तो ऐसे केस में, ऐसे केस में क्या हो जाएगा, kp से बड़ा कौन निकल जाएगा, KC निकल जाएगा, मतलब इस kp की वैल्यू से ज्यादा कौन निकल जाएगी, KC की वैल्यू निकल जाएगी। तो ये थ्री टर्मोलॉजी आपके दिमाग में होनी चाहिए फॉर the chemical reaction. तो किसी भी केमिकल रिएक्शन के लिए ये तीन टर्मोलॉजी आपके दिमाग में होनी चाहिए। तो चलो हम शुरू करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। कोई हमारे पास केमिकल रिएक्शन, हम उसको एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो हम पहला एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल हमारा फर्स्ट है। अब बताओ आपसे पूछा जा रहा है, बताओ relation between kp and KC, मतलब क्या पूछा जा रहा है, kp और KC में रिलेशन। तो हमारा जो एग्जाम्पल पहला है वो क्या कह रहा है, हाइड्रोजन गैस और आयोडीन गैस इक्विलिब्रियम बना के रखिए किसके साथ बताओ, two mole hydrogen iodide gas के साथ। अब इस रिएक्शन के लिए kp KC का रिलेशन आपको पूछ रहा है, for this reaction relation between kp and KC. तो kp और KC को कौन डिफाइन करेगा, डेल्टा एन। तो डेल्टा एन चेक कर लेते हैं। बताओ ये प्रोडक्ट का मोल है, बोलो प्रोडक्ट का मोल है नहीं बताओ, तो प्रोडक्ट के मोल कितने बताओ, इसको हम लिख सकता हूँ एनपी, एनपी में कितने मिल रहे बताओ, दो। रिएक्टेंट में कितने बताओ, एक मोल हाइड्रोजन एक मोल क्या है, आयोडीन है, तो बताओ रिएक्टेंट के मोल कितने हो जाएंगे, एन आर इक्वल टू एक मोल हाइड्रोजन एक मोल आयोडीन, टोटल कितने मोल हो गए बताओ, बोलो टोटल कितने मोल हो गए, टोटल मोल हो गए दो। तो बताओ डेल्टा एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, डेल्टा एन इक्वल टू होगा gaseous mole of product minus gaseous mole of reactant, that is two minus two, value क्या गई, जीरो। अब जब वैल्यू जीरो होती है हमें दिखाई पड़ रहा है कि जब डेल्टा एन की वैल्यू जीरो होती है, जब डेल्टा एन की वैल्यू जीरो होती है ऐसे केस में KC और kp क्या हो जाते हैं, बराबर। तो बताओ यहां पर हमें क्या मिलने वाला, for this reaction, for this reaction KP is equal to KC. Kp is equal to KC में मिल जाएगा for this reaction. Now second example तरफ आते हैं। सेकंड एग्जांपल क्या कह रहा है, जब सेकंड एग्जांपल तरफ हम आएंगे तो एग्जांपल क्या कह रहा है देखिए। ये एग्जांपल क्या है, इसके लिए अगर हम बात करें PCl5 gas reversible reaction किसके साथ बताओ, PCl3 ये भी गैस में है, प्लस क्या है Cl2 किसमें बताओ, गैस में। That is phosphorus pentachloride equilibrium with the phosphorus trichloride and chlorine gas. अब प्रश्न बनता है, अगर इसके लिए हम प्रश्न करें तो बताओ क्या होगा, गैसेस मोल ऑफ प्रोडक्ट कितने बताओ, ये एक मोल है, कितने मोल है, दो मोल, तो गैसेस मोल ऑफ प्रोडक्ट कितना हो जाएगा one plus one that is कितना हो जाएगा two. And gaseous mole of reactant कितने बताओ, एन और इक्वल टू कितने बताओ वन, बोलो होंगे कि नहीं। अब बताओ डेल्टा एन इक्वल टू क्या होता है बताओ, gaseous mole of product minus gaseous mole of reactant that is two minus one, value क्या आ रही बताओ one, one is the positive value, delta N की वैल्यू क्या आ रही पॉजिटिव, अगर पॉजिटिव वैल्यू आ रही तो for this reaction, for this reaction, for this reaction proof हो गया कि इस रिएक्शन के लिए kp क्या होगा, kp is more than KC, मतलब for this reaction kp is more than KC.